सब्सक्राइब कीजिए मेरे यूट्यूब चैनल को और साथ इसाथ बेल आइकन को भी प्रेश कीजिए आगे मेरे लेटेस वेडियो आपको सबसे पहले मिल सके अब बिसम्मिलायन माने रहें सब्सक्राइब कुण्यूट की असल में यह हरीपूर हजारा की डिश है लेकिन क्योंके चिंड्यूट में बहुत जादा खाये जाती है इसलिए वहां पर चिंड्यूट में वशूर है और अब तो किरांची वाले भी इसको बहुत जादा शौक से खा दें बहुत पसंदी जाती ही किरांची वेडिश तो देखेंए इसमें क्या क्या डलेगा मैंने डेड़ किलो गियो है मतन का गोश्ट लिया है इसमें इसकी बोटिया तो बड़ी होती है गोष्ट भी डाला है तो अब इसमें बताये किसावाब धन्या लेंगे और आदा चम्छन द्ली लेंगे देड़ चमड जो है पिसी लाल मेर्च लेंगे गरम मसाला है इतमे नाम जेदे हैं इसकी काली मेर्च है और लगसा नदरख और काला जीर ही डालेंगे नमक डालेंगे आर्टा डलेगा इसमें और ये चौप प्यास देंगे, आईए हम इसको तयार करके है, अच्छा ये तो देखें कि खुद्नेगोश के सब प्रे एहम बात ये है कि इसको हम मट्टी के हंडिया में पगाएंगे, सबसे पहले एक कब गी डालेंगे, इसमें घी में ये बहुत मज़ेदार बनता है, आप इसमें हम बर्भ तरह अचाना एक करेंगे, तारची दी इस्तिक है, काली मेरा चे, लौं है ये हम इसमें डालेंगे पहले थोड़ा सा इसको इसके साथ मिल्स करेंगे, भुड़ा, फिलेम करेंगे, अब हम ये चार हमने प्यास काटी दी वो डालेंगे इसमें लेकिन इसको ब्राउन बिल्कुल नहीं करना है बद दो मिनट के नहीं इसको मठोते करेंगे कलर इसका बिल्कुल ब्राउन नहीं आना चाहिए वाइड ही रहेगा मक्तन की बहुत भीनी भीनी खुशिबु आ रही है घर के खाने जो है हमें घर के खाने खाने चाहिए सियद के नहीं बहुत जादा अच्छे होते हैं हम बार बार आपसे नहीं कहते हैं कि बाहर की खानी नहीं है वो आवाइल दीजिए है दो मिनट हम इसको चलाएंगे बस उसके बाद हम इसमें गोश एड कर देंगे अच्छा जी अब इसमें हम गोश एड करेंगे इस विल्दाय रह्मानी रजिए अब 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 आपना लोई रखेंगे लिए जाथा हाइफ नहीं करेंगे एक में इसमें पाई टीवी पाई टीवी अपटी डाली है इसमें तरह नहीं फारे इस तरह करते हम पाई पोशे इसक तरह कंदी गोश थोड़ासा राइट हो जाएगा तब इसको दो से तीम मिलाट के रिए नहीं तरह बूनिंगे नहीं पुलने को जागा दूनते में हैं उपर से हम हाफ टीज़ब नमक डाल देंगे इसमें नमक आप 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 में भी डाल सकते हैं अगर आपको कम लगे मैंने इसमें अभी हाफ टीज़ब डाला है तो चलिए इसको दो सी तीम मिनट के नहीं बन करते हैं हमारी यह रोष्ट का जो करण है यह बड़ा बाइट हो गया है तो हमने इसमें लस्तर दर डाला और यह हम इसी विलार में रच डालेंगे हल्दी डालेंगे और यह पिसा दनिया डालेंगे पुलना जो है दादतर मतन में ही बनता है अगर आप बनान चाहें तो मैं आपको छिकन का भी बता दूँगी नीजे कमेंट्स में बताईए कब कौन चिकन का कुन्ना खाना चाहता है तो पि आपको चिकन का भी बता दूँगी उसके बाद हम एक से डेड़ लीटर जो है इसमें पानी डालेंगे और इसको एक से डेड़ गूंटे की निये रखके छोड़ देंगे अराम के फिर आप अपने काम मम करते रहिए जो आपको करना है क्योंकि हमारा ही जो मटन है यह राम से बलता रहेगा और अपना मदा जो है लेता रहेगा बहुत मदे का जबी तैयार हुजेगा फिर हम इसको इसको इंशाल्लत आला एक से डेड़ गूंटे के बाद खोलेंगे अच्छा जी तो आदा कप आटे में हम एक कप पानी मिलाएंगे और पुन्ना के अंदर डाल देंगे और फिर आदे घंटे के बाद जो है मुझे को खोलेंगे और देखेंगे कि हमारा सालन कैसा तैयार हुआ है अच्छा जी देखिए फाइनली हमारा सेंटर पर हमारा जो खुन्ना है बहुत मदेजात तैयार हो गया है और आप लोग समझते हैं कि बहुत मुश्किल है बहुत आसान रेसिपी आप यकिनन बनाएंगे तो बहुत ज़्यादा मदेगी आपको लगेगी आप इसको जरूर बनाईएगा और पिर मुझे बताईएगा कि आपको कैसा लगा है बहुत मदेदार पुन्ना ये तैयार और लाइक शेयर दरूर दिजिए का गुआ में याद लगए का सब्सक्राइब कीजिए का लाफेज